आप सब भी क्या सुगत हैं, MCC ने अभी थोई दिर पहले एक नोटिस जारी किया है, उस नोटिस को पढ़ने के बाद बहुत सा रिशन तो डरी जाएंगे, लेकिन मैं क्लिर कर रहता हूँ, MCC ने बताया है कि जो कल रिजल्ट जारी किया गया, round first MCC का, वो provisional allotment result है, वो final नहीं है, final आज साम तक जारी किया जाएगा, और MCC ने ये भी कहा है कि अगर कुछ problem उस provisional में है, तो assurance email कर सकते हैं, email ID भी दिया हूँ है, मैं आप सो भी को telegram पर दे दूँगा, और MCC ने ये बताया है कि final allotment result जारी किया जाएगा, जो college आपको मिलेगा, वहीं आपको final ह अब इसको पढ़ने के बाद कुछ response को ये लेगा कि क्या allotment change होगा क्या, नहीं, 99.99% allotment change नहीं होता है, जो provisional में होता है, वही final जारी करेगा, वहीं होगा, इंकम tension free रही आप सभी, इसमें no question, second thing, अभी तक allotment result इसलिए नहीं आया है, कि final allotment result जारी officially कर देगा, जैसे provisional जारी होता, वैसे ही final जारी होगा, लिस्ट एक, उसके बाद आप सभी को 2-3 घंटे बाद, आप सभी को allotment letter है, मिलना सुरू हो जाएगा, login कीजिएगा, आपको दिखना सुरू हो जाएगा, तो सभी रिशून्स को मैं कहता हूँ, आप tension मतलिए notice लेने के बाद, जो provis जारी होगा, 99.99% वो फाइन होगा, adverse condition में ही change होता है, आप tension free रहो, कोई भी information आता है, मैं आप सभी को बतार, और हाँ, अगर आप सभी को लगता है कि आप counseling नहीं कर सकते हैं, बहुत problem हो रहा है, तो मैं आपको बता दू, अगर आप counseling से unknown है, नहीं जानते हैं, तो मेरा paid counseling ले लिजिए, government के लिए only one triple an, यानि 2000 है, और private के लिए only three triple an, 4000 है, आप सब भी ले लिजिए, link दे रखा है, description box में, या इस number पर आप सो भी, आज साम 6 बज़े के बाद कभी inquiry कर सकते है, all the very best, मिलता है बीजिए